तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि क्या ट्वेल्थ की क्लास कॉमर्स से पास करने के बाद क्या बीटेक में DataScience का कोर्स किया जा सकता है या नहीं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं DataScience के बारे में। तो यह वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों डाउट होता है कि can I do B Tech in data science course after twelfth commerce, यानी 12th की क्लास कॉमर्स से पास करने के बाद क्या बीटेक में DataScience का कोर्स किया जा सकता है या नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं कि बीटेक का जो मतलब होता है वो है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी, और DataScience कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की कैटेगरी में आता है, जो कि यह कोर्स 4 वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें कुल 8 सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो 6 महीने तक होती है। और अगर मैं आपसे एक बात करूं कि क्या कॉमर्स स्टूडेंट DataScience का कोर्स कर सकता है या नहीं, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं जी नहीं, आप बीटेक में DataScience के कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं होते हो। और दोस्तों, अगर आपको बीटेक में DataScience का अगर आपको कोर्स करना है तो इसके लिए जो पीसीएम सब्जेक्ट हैं वो कंपलसरी हैं। पीसीएम का मतलब होता है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, जो कि आप इन सब्जेक्ट्स को आप 12th की क्लास में आप पढ़ते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे DataScience कोर्स के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको फिर भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेस के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।